हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Mohammad Qaiser और आप देख रहे हैं Study Channel. बिहार से दोस्तों बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है और यहाँ पर दो लाख पदों पर शिक्षक भर्ती होने जा रही है। क्या अपडेट है उत्तर प्रदेश से, इस पर भी चर्चा करेंगे, क्योंकि आज बेसिक शिक्षा मंत्री जी का मीटिंग हुआ है शिक्षा विभाग के अधिकारियों से। दोनों अपडेट को कवर करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं बिहार की। तो देख पाएंगे अभी अभी तेजस्वी यादव जो उप मुख्यमंत्री हैं बिहार के, इन्होंने पोस्ट किया है कि आज मुख्यमंत्री जी की अध्यक्षता में हुई शिक्षा विभाग की समीक्षा बैठक में गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रदान करने एवं तय सीमा के अंदर चरणबद्ध तरीके से दो लाख पदों पर शिक्षक बहाली का निर्देश दिया गया है, ताकि छात्र छात्राओं के पठन पाठन में कोई भी दिक्कत ना हो। आप ये तस्वीरें देख सकते हैं मीटिंग की, और एक बड़ा और सराहनीय फैसला लिया गया है बिहार सरकार के द्वारा। डायरेक्ट यहाँ पर कहा गया है कि शिक्षक भर्ती हम करने जा रहे हैं और इसमें कुल दो लाख पद होने वाले हैं। बस अब इंतज़ार है सातवें चरण के विज्ञापन का, देर सबेर आ ही जाएगा और काफ़ी अच्छे खासे इसमें पद होने वाले हैं। एक चीज़ मैं आपको ये बता दूं कि बिहार की शिक्षक भर्ती में सिर्फ बिहार राज्य के ही छात्र आवेदन कर सकते हैं, क्योंकि नियमावली में संशोधन हो गया है। तो उत्तर प्रदेश या अन्य राज्यों के छात्रों के लिए बड़ा झटका है। हालांकि कोर्ट का सहारा छात्र ले सकते हैं, ऐसा उत्तर प्रदेश में भी हुआ है, लेकिन नॉर्मली यहाँ पर अदर स्टेट के छात्रों को रोक दिया गया है। बात करते हैं उत्तर प्रदेश की, तो संदीप सिंह जो बेसिक शिक्षा राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार हैं, इन्होंने भी पोस्ट किया है। देख सकते हैं, आज विधानसभा कार्यालय में बेसिक शिक्षा विभाग के अधिकारियों के साथ माननीय सदस्यों द्वारा सदन में पूछे गए प्रश्नों के संबंध में बैठक की। तो लगातार इस समय विधानसभा में रोजगार को मुद्दा बनाया जा रहा है और विपक्ष द्वारा शिक्षक भर्ती को लेकर सवाल पूछे जा रहे हैं। हालांकि बेसिक शिक्षा मंत्री जी ने इस बात को कबूला कि तिरसठ हज़ार पद खाली हैं प्राथमिक में उत्तर प्रदेश में, लेकिन नई भर्ती को लेकर कुछ भी उन्होंने नहीं कहा कब तक भर्ती आएगी, कितने पदों पर भर्ती आएगी। और ये जो मीटिंग हुई है बेसिक विभाग में, यहाँ पर मीटिंग के बाद भी इन्होंने कुछ भी नहीं कहा कि हम भर्ती करने जा रहे हैं या फिर कितने समय भर्ती होगी। नई भर्ती पर बिल्कुल मौन है सरकार। यहाँ से ये समझ में आ रहा है कि फ़िलहाल सरकार नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती देने के मूड में नहीं है। लगातार शिक्षक भर्ती का मामला उठाया जा रहा है विभिन्न विपक्षी पार्टियों के द्वारा, कांग्रेस द्वारा भी ट्वीट किया गया है। यूपी के क्लास एक से आठ तक के सरकारी स्कूलों में तिरसठ हज़ार से ज़्यादा टीचर के पद खाली हैं। ग्रामीण स्कूलों में इक्यावन हज़ार एक सौ बारह पद, शहरी में बारह हज़ार एक सौ उनचास पद। बीजेपी सरकार में न रोजगार मिलेगा न शिक्षा मिलेगी, मिलेगा तो सिर्फ प्रचार, खोखला प्रचार। तो ये कांग्रेस द्वारा थोड़ी देर पहले ट्वीट किया गया है। तो देखिए दोस्तों, जिनको भर्ती देनी है वो सीधे सीधे ऐलान करते हैं, एक समय सीमा तय होती है, पदों की संख्या बताई जाती है और ऐसा ही दिख रहा है बिहार में। लेकिन फ़िलहाल उत्तर प्रदेश में प्राथमिक शिक्षक भर्ती की कोई भी उम्मीद नहीं है। अभी भर्ती के लिए इंतज़ार करना पड़ेगा। अभी फ़िलहाल मीटिंगों का ही दौर चालू है।
सवालों के जवाब मांगे जा रहे हैं। हो सकता है रिक्त पदों का अधियाचन मांगा जाए, देखा जाए क्या अनुपात समानुपात फिलहाल बन रहा है। हालांकि तिरसठ हज़ार तो क्लियर कर दिया है खुद शिक्षा मंत्री जी ने कि हमारे पास रिक्त हैं, लेकिन इन पदों को कब तक भरा जाएगा इस पर कोई भी जानकारी नहीं दी जा रही। हालांकि उत्तर प्रदेश में TGT PGT की भर्ती आई हुई है, LT Grade और जीएससी प्रवक्ता की भर्ती आने वाली है, लेकिन चार साल हो गए प्राथमिक में कोई नई भर्ती नहीं आई और इसको लेकर छात्र खासा नाराज हैं। अगले साल हो सकता है प्राथमिक भर्ती देखने को मिले 2023 में, जिसे लोकसभा 2024 के पहले पूरा किया जाए, लेकिन फ़िलहाल तो अभी कोई उम्मीद नहीं दिख रही है। TGT PGT वाले अपनी तैयारी करते रहें, LT Grade की भर्ती अगले महीने आने की पूरी पूरी उम्मीद है। बाकी कोई और अपडेट और जानकारी निकलेगी तो आपको सूचना दिया जाएगा। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपको इसी प्रकार की सभी लेटेस्ट और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thanks for watching.